Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। अ, ये जो वीडियो बनाऊंगी ये मैं Divine Feminine की करंट एनर्जी के ऊपर बनाऊंगी। Divine Feminine की क्या करंट एनर्जी चल रही है इस टाइम, उस पर ये वीडियो रहेगी, ठीक है। डिवाइन मैस्कुलाइन की एनर्जी के ऊपर नहीं रहेगी वैसे, और थोड़ा बहुत जो मुझे डाउनलोड होगा वो भी मैं बता दूंगी। फ़िलहाल स्पेशली ये जो है वो Divine Feminine के लिए ही रहेगी, और जो सॉन्ग भी होगा वो Divine Feminine के लिए ही होगा, क्योंकि जो सॉन्ग मुझे चैनल हुआ है वो Divine Feminine की ही एनर्जी को बता रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में है। Divine Feminine अपना हर एक एरिया बैलेंस कर चुकी है, मेंटली, फिजिकली, इमोशनली, स्पिरिचुअली काफ़ी बैलेंस हो चुकी है, ठीक है। आप अपना माइंड, बॉडी, सोल भी बैलेंस कर चुके हो पूरी तरीके से, ठीक है। आप अब एक ऐसा आपका ऑरा है कि लोग फिर से अट्रैक्ट हो रहे हैं, फिर से आपको देखकर, जिन्होंने आपको उस टाइम देखा था जब आप बहुत ज़्यादा पेन में थे या dark night of the soul से गुजर रहे थे, और आज भी वही लोग आपको देख रहे हैं, तो उनके माइंड में भी आपको लेकर बहुत सारे पॉजिटिव चेंज आ रहे हैं, बहुत आपके बारे में पॉजिटिव सोच रहे हैं। आसपास के लोग हो गए, आपके कलीग्स हो गए, आपके जॉब जहाँ करते हो या कॉलेज में हो या कहीं भी हो, लोग आपको अप्रिसिएट कर रहे हैं, लोग आपसे एडवाइस मांग रहे हैं, लोग आपसे हेल्प मांग रहे हैं और आप हेल्प कर भी रहे हो। आपका ऑरा अट्रैक्ट कर रहा है पॉजिटिविटी को, ठीक है। लोग आपको देखकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील कर रहे हैं, चाहे वो डीएम हो, चाहे आपकी फैमिली हो, चाहे कोई और हो। इवन आपकी फैमिली भी आपसे हेल्प मांग रही हो या कोई एडवाइस मांग रही हो। अभी तक आपकी फैमिली में लोग आपसे बहुत ज़्यादा दूर भाग रहे थे, फैमिली वाले आपको सपोर्ट नहीं कर रहे थे, फैमिली वाले आपको सुन नहीं रहे थे, या आपको जहाँ जहाँ फैमिली वाले बैठते हैं वहाँ आपको अ, बैठने नहीं दे रहे थे, या आपकी बातों को नहीं सुनना पसंद कर रहे थे, वो सब अब आपको अ, बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत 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 ज़्यादा आपको मतलब सोच रहे हैं कि एक फैमिली में कोई एक पावर एनर्जी है, ठीक है, जो सब पर वर्क कर रही है, या आपके अंदर जो एक डिवाइन लाइट है वो हर तरफ फैल रही है पॉजिटिवली, और इसको सब फील कर पा रहे हैं बहुत अच्छे से, जो कि एक मेजर चेंज आ रहा है Divine Feminine के लाइफ में, ठीक है। और जो सॉन्ग भी है वो भी यही बता रहा है कि एक पूरी तरीके से आप एक बटरफ्लाई बन चुकी हो। मतलब जो आपकी निगेटिविटी थी, जो आपके पेन थे, जो डार्कनेस थी, जो आपने डार्क, एक डार्क आपकी लाइफ में पीरियड आया था, डार्क पीरियड, उसको आपने फेस किया, बट उसके बाद आज जो आप हैं उसको देख के लोग हैरान हो रहे हैं। जैसे कि एक बटरफ्लाई होती है ना, एक कोकून में फंसी हुई होती है, बहुत गंदी लगती है, वो बटरफ्लाई तो बन जाती है, पर वो चीज़ भी बटरफ्लाई के अंदर होती है, बट उस पर कोई नज़र नहीं डालता, उसके कलर्स पे लोगों की नज़र जाती है, उसके जो फैदर होते हैं, उसके जो पंख होते हैं, उन पर लोगों की नज़र जाती है, वो जिस तरीके से उड़ रही होती है लोगों को बहुत ही अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। उसी तरीके से डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम एनर्जी में है। आ, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन को जॉब अच्छा मिल रहा है, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन का करियर बैलेंस हो रहा है, बहुत से लोग, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में स्टेबिलिटी आ रही है, चाहे वो मनी हो, चाहे वो हेल्थ हो, चाहे वो फैमिली लव हो, कुछ भी हो, ठीक है। आ, आप बहुत अच्छे से लोगों के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, लोगों के साथ उठना बैठना बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुश हैं। पहले ये चीज़ें आपके साथ नहीं होती थी, अब आप भी लोगों के साथ खुश हैं, लोग भी आपके साथ बहुत ज़्यादा खुश हैं, स्पेशली आपकी फैमिली में ही, ठीक है। एक टाइम ऐसा होता है कि डिवाइन फेमिनाइन से लोग बहुत दूर भागने लगते हैं, उसके साथ बैठना भी पसंद नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं, उसकी बातों को भी नहीं सुनते हैं, बट ये चीज़ें अब आपके साथ नहीं हैं। तो ये बहुत पॉजिटिव चेंज है डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में, ठीक है। और जो डिवाइन फेमिनाइन इस एनर्जी में है उनके लिए channel song है, बहुत खूबसूरत channel song है, आप लोग सुनिएगा ज़रूर। और अगर आपको सुनकर ये बहुत ज़्यादा इनर पीस देता है, हैप्पी फील कराता है, हाई वाइब्रेशन में ले जाता है, या आप अंदर ही अंदर आपको एक बहुत ही बटरिंग वाली एनर्जी फील होती है, then समझ जाना ये डिवाइन ही आपको मैसेज दे रहे हैं इस channel song के थ्रू, ठीक है। तो ये मुझे हो channel song हो गया था और ये मुझे आप तक पहुंचाना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप इस टाइम हाई वाइब्रेशन में और जो इस एनर्जी में डिवाइन फेमिनाइन हैं वो हंड्रेड परसेंट अपना रीयूनियन के बहुत ज़्यादा करीब हैं, या होने ही वाला है, या हो चुका है, या आपकी बात स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। बहुत बैलेंस है डिवाइन फेमिनाइन यहाँ पर। तो ये उन डिवाइन फेमिनाइन के लिए है जो इस एनर्जी में है। और सेकंड एनर्जी जो मैं बता दूँ या सेकंड वेव बता दूँ, इसमें थोड़ा सा डिवाइन फेमिनाइन क्या है, थोड़ा सा पीछे है ऐसी डिवाइन फेमिनाइन, ठीक है। बट इस एनर्जी में आप भी आएंगी जो मैंने पहली एनर्जी बताई है। आ, आपको नींद नहीं आ रही है, आपको भूख नहीं लग रही है, आपको हर एक चक्रास पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, स्पेशली थर्ड आई और क्राउन चक्रा पे। और अगर मैं कनेक्ट करना चाहूँ आपका हार्ट चक्रा भी, थ्रॉट चक्रा भी, ये अपर चक्रास में बहुत ज़्यादा डिवाइन फेमिनाइन को प्रॉब्लम हो रही है, तो कहीं ना कहीं अपर चक्रास के इशू रिलीज़ हो रहे हैं, पर्जिंग हो रही है, बैलेंस हो रही है, ठीक है। और मुझे तो सारे ही चक्रास की यहाँ पर जो सेकंड एनर्जी बता रही हूँ, सब क्लिनजिंग हो रही है, आपका एक तरीके से डीएनए क्लिनजिंग हो रही है। बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन असेंशन की एनर्जी में है, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन की कुंडलिनी राइज हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा हीट फील हो रहा है, कभी राइट साइड कभी लेफ्ट साइड, स्पेशली अगर आपको राइट साइड में, ठीक है, आपको अपनी राइट साइड में बहुत ज़्यादा हीट फील हो रहा है, राइट साइड के थ्रॉट चक्रा के आपको बहुत ज़्यादा सेंसेशन है, ईचिंग है, पेन है, आपको हार्ट चक्रा के राइट साइड में बहुत ज़्यादा पेन है, तो ये चीज़ें आपको तकलीफ़ दे सकती हैं, ठीक है। और इसके अलावा आपको सोलर प्लेक्स से आपको भूख नहीं लग रही है, आपको एसिडिटी हो रही है, आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, आपको पीरियड टाइम पर नहीं आ रहे हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा सेंसेशन किसी चक्रास पे लग रहा है या बहुत ज़्यादा हीट फील हो रहा है, तो ये असेंशन के एनर्जी में है। कुछ डिवाइन फेमिनाइन और कुछ डिवाइन फेमिनाइन की कुंडलिनी राइज हो रही है, मतलब आप बिल्कुल जहाँ लेटे हुए हैं तो बस लेटे ही रह गए, कुछ करने का मन नहीं हो रहा है, किसी से बोलने का मन नहीं हो रहा है, अकेले ही आप बिल्कुल रहना पसंद कर रहे हैं, किसी से बात नहीं करनी, नाराज़गी नहीं है यहाँ पर, आप खुद ही किसी से कनेक्ट करना नहीं चाह रहे हैं। तो ये भी एनर्जी मुझे कलेक्टिव में डिवाइन फेमिनाइन की पिक हो रही है। आपको ऐसे बहुत ज़्यादा डरावने ड्रीम आ रहे हैं, आप देख रहे हो कि आप बहुत ज़्यादा भाग रहे हो, या सुबह उठते ही बहुत ज़्यादा आपको लेजीनेस फील हो रहा है, या आप इरिटेट हो रहे हो बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो अगर आप लोगों से थोड़ा सा स्पेस चाहते हैं तो आप स्पेस लीजिए, आराम करना चाहते हैं आराम कीजिए। और यहाँ पे आपको बहुत डाइट आपको लाइट लेनी है, ठीक है, आपको हैवी डाइट नहीं लेनी है, ठीक है, क्योंकि इस टाइम आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव वाली एनर्जी में हो। कभी आपका मूड बहुत अच्छा हो रहा है, कभी आपका मूड बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है, कभी आपको लग रहा है सब कुछ अच्छा चल रहा है, कभी आपको लग रहा है कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है, कभी आप फ्यूचर को लेकर परेशान हो रहे हो, कभी आप प्रेजेंट में ही जी रहे हो। मूड स्विंग भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं यहाँ पर डिवाइन फेमिनाइन के, ठीक है, जो सेकंड एनर्जी मैं बता रही हूँ। तो आप अगर इस एनर्जी में हो तो आपको रेस्ट करने की ज़रूरत है, आपको ज़्यादा किसी से लड़ना नहीं है, अपनी एनर्जी को इधर उधर नहीं लगाना है, अपनी एनर्जी को ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। आप यहाँ पे स्पिरिचुअल वीडियोस देख सकते हैं, अच्छी अच्छी चीज़ों को देख सकते हैं जिससे आप अपनी एनर्जी को बैलेंस कर सकें, अपने आप को पॉजिटिवली रख सकें, ठीक है, पॉजिटिव रख सकें। तो ये डिवाइन फेमिनाइन की इस टाइम करंट एनर्जी चल रही है। जो channel song है वो फर्स्ट एनर्जी से मैच करता है। अगर आप फर्स्ट एनर्जी में हो तो वो channel song आपके लिए है, और अगर सेकंड एनर्जी में आप हो, आपको पेन हो रहा है या आप बहुत ज़्यादा जो मैंने सिम्टम्स बताए हैं इस सिम्टम से गुजर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप असेंशन के प्रोसेस में हो, आपका कुंडलिनी राइजिंग चल रहा है, या आप ये समझ सकते हैं आपका एक मेजर शिफ्ट, ठीक है, एनर्जी शिफ्ट हो रही है। तो इसके लिए आपको बिल्कुल घबराना नहीं है और अपने इनर वर्क में भी आप हल्का फुल्का कुछ ना कुछ करते रहें अगर आपका मन नहीं हो रहा है इस टाइम, क्योंकि एनर्जी बहुत ज़्यादा लेजीनेस वाली दिख रही है मुझे डिवाइन फेमिनाइन की जो सेकंड एनर्जी है, बहुत ज़्यादा आलस नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा थकान, बिना काम के ही बहुत ज़्यादा थकान हो रही है, कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा है, तो यहाँ आप हल्का फुल्का इनर वर्क कीजिए और डाइट भी बहुत ज़्यादा लाइट मतलब हल्की डाइट लीजिए, पानी भी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए, क्योंकि आपको लोअर चक्रास कहीं ना कहीं आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम, एसिडिटी की प्रॉब्लम या आपको बहुत ही ज़्यादा ब्लॉटिंग हो रही है, ये सब चीज़ें आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम कर सकती हैं, बट धीरे धीरे ये चीज़ें भी ठीक हो जाएंगी, बैलेंस हो जाएंगी, ठीक है। तो ये थी आज की current energy specially divine feminine के लिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।